जय श्री कृष्णा दोस्तों, अक्षय तृतीया की आपको बहुत बहुत बधाई हो। इस बार अक्षय तृतीया 26 अप्रैल दिन रविवार को पड़ रही है।
इस अक्षय तृतीया पर अगर आप ये छोटा सा उपाय कर लेंगे तो आप भी अपनी अनेक परेशानियों से मुक्ति पा लेंगे। जैसे किसी के ऊपर बहुत अधिक कर्ज है या कोई बीमारी से ग्रस्त है या गरीबी से बहुत अधिक परेशान हो चुका है, तो बस ये एक छोटा सा उपाय कीजिए और अपनी सभी परेशानियों से मुक्ति पा लीजिए। अगर ये उपाय आप कर लेंगे तो महालक्ष्मी की आप पर अति कृपा हो जाएगी। भगवान विष्णु और महालक्ष्मी स्थिर रूप से आपके घर विराजमान हो जाएंगे और आपको किसी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आपको क्या करना है।
लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए ये उपाय मैं आपको बताती हूँ।
अक्षय तृतीया के दिन भगवान विष्णु को पीले वस्त्र धारण करवाकर हल्दी मिश्रित चावल से आसन बनाकर स्थापित करें। भगवान की विधि विधान से पूजा करें। इसके पश्चात आप अगर कर्ज से अपनी मुक्ति पाना चाहते हैं, अगर आपके सिर पर बहुत अधिक ऋण हो गया है तो आम की बोर भगवान विष्णु को चढ़ाएं। आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। क्योंकि आम की बोर अगर विष्णु भगवान को चढ़ाते हैं तो हमारे सिर पर जितना भी कर्जा होता है वह उतर जाता है और हमारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। अगर आपको बीमारी ने घेर रखा है, आप हर वक्त बीमार रहते हैं या आपके घर का कोई सदस्य है जिसको बीमारी ने घेर रखा है, तो आप अगर उससे मुक्ति पाना चाहते हैं तो चने की दाल और इत्र भगवान विष्णु को अर्पित करें। ये आपके और आपके परिवार के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा होगा। इन दो चीज़ों को चढ़ाने से आपके घर के अंदर जो बीमारी है वो चली जाएगी और फिर कभी दोबारा नहीं आएगी। अगर आपको गृह सुख की प्राप्ति करनी है तो आप कन्याओं को भोजन कराएं। अक्षय तृतीया के दिन कन्याओं को भोजन कराकर पीली चुनरी व पीला रुमाल भेंट करें, जिससे कि आपको गृह सुख की प्राप्ति होगी। अगर किसी का विवाह नहीं हो रहा, विवाह की अगर मनोकामना है तो भगवान को जुड़ा हुआ फल अर्पित करें। जुड़े हुए फल से तात्पर्य है कि दो फल यानी कि दो केले या दो सेब, हो सके तो केले का ही फल जो है वो दो केले विष्णु भगवान को अर्पित करें, क्योंकि केला भगवान विष्णु को अति प्रिय है। अगर आप संपत्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो आप भगवान विष्णु को कील अर्पित करें, क्योंकि कील अर्पित करने से महालक्ष्मी और विष्णु आपके घर स्थिर रूप में विराजमान हो जाएंगे और आपके घर धन की बारिश हो जाएगी, बहुत अधिक धन हो जाएगा। वाहन की अगर आप प्राप्ति करना चाहते हैं तो भगवान विष्णु को हल्दी चढ़ाएं, क्योंकि वाहन की प्राप्ति के लिए भगवान विष्णु को हल्दी चढ़ाई जाती है। अगर हल्दी भगवान विष्णु को चढ़ाएं तो भगवान विष्णु शीघ्र ही नया वाहन देते हैं। ये सब उपाय आपकी सब परेशानियों का हल है। अगर आप ये सब उपाय अक्षय तृतीया के दिन करते हैं तो शीघ्र ही आपको इन सब मनोरथों की पूर्ति होगी। बोलो भगवान विष्णु की जय।
दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं। जय श्री कृष्णा दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।